कि वे que rejection कि एम बात करेंगे थो सिर्ष में होई बिश्टिव्स आफ cash management है हैं इसे इस अधुरफ बात करें थे cash management क्या होता है कैश मेनेजमेंट का क्या मेनिंग है इसके बोथ सेंस नेरो सेंस एंड ब्रॉडर सेंस के बारे में हमने बात करी ती इस वीडियो में अब्जेक्टिव को कवर करेंगे cash management के क्या-क्य objectives है क्यों करा जाता है cash management कि इस objective को लेकर करा जाता है वो आज हम यहाँ पर बात करेंगे सबसे पहला objective है to make payment according to payment schedule यानि कि payment करना according to payment के time period के business पर payment का routine मनाना for example अगर हम इसमें देखे कि एक company है एक industry है और उस industry के अंदर जो labor work कर रहे है उन labor का time to time या तो daily basis पे या weekly basis पे या फिर salary basis पे यानि कि monthly basis पे अगर हम दे रहे हैं तो उसको wages का particular time period रहता है कि उस time period में वो चीच wages के form में उनको देना कि seventh date को हम या पे payment कर रहे है किसी भी labor को किसी भी employee को salary के form में wages salary के form में इस तरीके से हम एक expenses meet करते है कि electricity bill time to time देना salary time to time देना टेक्स का payment time to time करना routine expenses है जो miscellaneous expenses है जो उन expenses को payment schedule के according देना तो यह cash management का एक objective माना गया है कि हम जो भी cash manage कर रहा है cash को चाहिए हम cash in hand में रख रहे है या फिर हम cash at bank या फिर other asset में रख रहे है उस cash का management का एक object होता है कि उन cash को routine expenses के form में सही तरीके से availability के रूप में लाना availability का मतलब यहां पर जब भी expense हो तो तो समय हमारे पास एक adequate form में cash available हो जाए जिस जिस form की वज़े से हम यहां पर cash को payment के अंदर काम में ले सके so farm needs cash to meet its routine expenses including wages salary taxes etc that is a example दे रखे हैं जिसमें routine expenses को pay करने के लिए यहां पर cash का payment करा जाता है इसलिए cash management एक guarantee देता है कि firm के पास sufficient cash है जब उसके expenses या उसके purposes complete करने का time है तो उसको cash के availability मिल सके या cash उसके पास हो कि second to minimize cash balance पहला तो यहां पर to make payment according to payment schedule and second to minimize cash balance यानि कि cash balance को maintain कर सके एक्सेसिफ कैश और कैश ना होना दोनों ही यहां पर या तो excessive cash हो या फिर lesser cash हो दोनों यहां पर एक company को परेशानी में डालने का काम करता है एक्सेसिफ cash में अगर देखा जाए तो ज्यादा जल्दी payment करता है ज्यादा cash होगा तो payment ज्यादा होगा और cash की जब जरुत होगी तो availability यहां पर danger zone में आ जाती है तो यहां cash management क्या करता है एक planning करवाता है कि cash balance को minimize माइज यानि की maintain कर सके कम भी नहीं और ज्यादा भी नहीं यहां पर एक object ठीरता है तो दा excessive amount of cash balance help in quicker payment बट excessive cash में unused remain unused and reduce profitability of a business ज्यादा cash होना profit को कम करता है उसका misuse या unused होता है या फिर यह हो सकता है कि जल्दी जली payment करना ज्यादा cash आने की वज़े से और surplus cash में यहां पर investment भी विध्यान company नहीं देती और वहां पर उस समय क्या करती है company अपने payment अपने खर्चों को ज्यादा बढ़ा देती है तो खर्चों को कम करने के लिए यहां पर ज्यादा cash भी नहीं होना चाहिए अगर ज्यादा cash होगा तो खर्चे ज्यादा company करेंगी यह रूल है cash का कि जद्धा ज्यादा company cash रखेंगी उत्ता यहां पर cash का outflow maintain करेंगे जिससे बार में फिर दिक्कत होगी और सेकंड कॉंटर ली वेन cash available इस with form is less form is unable to pay its liability time पर आगी वहां उसको पर नहीं कर पानी क्यों क्याश की availability नहीं है जिसलिए कंभी भी company पास excessive cash और तो उसका properly reuse होना चाहिए अगर excessive cash है तो उसको convert कर देना चाहिए जैसे investment में या फिर ऐसे planning में इस ऐसे capital structure में जो company के future में return दे सके और अगर cash available नहीं है तो availability के उपर ध्यान देना या पर चीए company को जैसे cash प्रॉपर available हो सके payment के टाइम पर और जब उसकी जरुद हो कैश management की कुछ दो objective है जिसा objective पर बात करी summarize form में अगर हम इसको देखें तो cash का जो payment करना होता है इसलिए cash management जरूरी है और cash को maintain करना प्रॉपरली payment के लिए minimize cash balance के लिए जिसलिए cash management जरूरी है एक support देता cash management जिससे cash का outlook clear हो सके cash management planning में help करता है cash management company को एक तरीके से एक advantage देता कि customer को discount special purchases या business opportunity में उसको help करता है short term long term investment के लिए cash management होना बहुत जरूरी है तो ideally अगर fund की availability होगी तो यहां पर fund proper use होगा और company growth की तरफ आगे move करेगी वाट अगर availability नहीं होगी तो company growth के तरफ मूव नहीं कर पाएगी so that is the objective of cash management thank you तो प्रीके आगर बहुत सबस्थ़रा बहुत सबस्थना वाट थे तरफ पाएगी तो यहां वाटर बहुत यहां झागा उड़ख विजर रड़शना रड़शना वाटर्शना यहां ज़िए नहीं होगी तरफ उप पाएगी झाल झाल